नमस्कार, ओम शांति। बच्चों, मैं Anil Kumar आज आप लोग के बीच सेवेंथ क्लास के इंग्लिश का छठा लेसन, पाठ का नाम है इवान का भावार्थ लेकर आया हूँ। बहुत अच्छी कहानी है ये, काफ़ी शिक्षाप्रद। तो पहले हम लोग इसके वार्मर को जानते हैं, <clears throat> फिर इसके भाव को समझेंगे। तो पहला पॉइंट है, do you ever find people quarrelling in your neighbourhood? क्या आप अपने पड़ोसी को कभी झगड़ा करते हुए पाते हैं? Point number two, what do people quarrel over? लोग किस चीज़ के ऊपर झगड़ा करते हैं? तीसरा पॉइंट है, how do these quarrels affect your life? ये झगड़े कैसे आपके जीवन को प्रभावित करते हैं? चौथा पॉइंट है, how are these quarrels resolved finally? और अंततः इन झगड़ों को कैसे सुलझाया जाता है। तो ये है। अब हम लोग किताब शुरू करते हैं। Ivan was a farmer who lived in a village in Russia. Ivan एक किसान था जो रूस के एक गांव में रहते थे। He was rich, वह अमीर था। He had three sons who were laborious. उसके तीन पुत्र थे जो परिश्रमी थे। His father was old and sick. उसके पिताजी बूढ़े और बीमार थे। <clears throat> Gabriel was his neighbour. Gabriel उसका पड़ोसी था। They were good neighbours. वे लोग अच्छे पड़ोसी थे। They were happy and comfortable with each other. वे लोग एक दूसरे के साथ खुश और सहज रहते थे, आराम से रहते थे। Ivan had some hens. Ivan के पास कुछ मुर्गियां थी। One day a hen flew across the fence. एक दिन एक मुर्गी उड़कर बाड़े से पार चली गई। She laid an egg in Gabriel's house. उसने गैब्रियल के घर में अंडा दे दी। Ivan's daughter in law went to his house to inquire into the matter. Ivan की पतोहू इस बात का पता लगाने के लिए उसके घर गई। Gabriel's mother replied rudely. Gabriel की माँ ने बेरुखी से जवाब दिया। It led to a quarrel. इससे झगड़ा हो गया। Soon Ivan, Gabriel and their wives started quarrelling. शीघ्र ही इवान, गैब्रियल और उनकी पत्नियां झगड़ा करना शुरू कर दी। Their neighbours had to intervene to pacify them. उनके पड़ोसियों को उन्हें शांत करने के लिए हस्तक्षेप करना पड़ा।
But their quarrel did not stop. लेकिन उन लोगों का झगड़ा शांत नहीं हुआ। Ivan uprooted Gabriel Gabriel's beard. Ivan ने गैब्रियल की दाढ़ी उखाड़ ली। Gabriel went to court by bus but Ivan went there by train. Gabriel न्यायालय में बस से गए और इवान वहाँ ट्रेन से गए। They both filed a case. उन दोनों ने मुकदमा दर्ज किया। The hearing prolonged, सुनवाई लंबा समय चला। It ruined them financially. इसने उन दोनों को आर्थिक रूप से बर्बाद कर दिया। They had no peace. उन लोगों के पास शांति नहीं थी। They were not happy now. अब वे लोग खुश भी नहीं थे। Ivan's father who was old and wise did not like it. Ivan के पिताजी जो बूढ़े और बुद्धिमान थे उसे पसंद नहीं करते थे। He asked them to forgive each other and forget the old dispute. उन्होंने उन लोगों से एक दूसरे को माफ़ कर देने और पुराने झगड़ों को भूल जाने के लिए कहा। He asked them why are you quarrelling over an egg. उन्होंने उन लोगों से कहा कि एक झं एक अंडा के लिए क्यों झगड़ रहे हो। What is its value. इसकी कीमत क्या है। Hatred breeds hatred. इंसान नफरत नफरत को बढ़ाता है। In anger you don't know what you are saying and doing. गुस्सा में तुम नहीं जानते हो कि क्या कह रहे हो और क्या कर रहे हो। You lose your patience and wisdom. आप अपनी धैर्य और बुद्धिमत्ता को खो देते हैं। It sometimes leads to destruction. यह कभी-कभी बर्बादी को लाता है। The old man's advice worked. उस बूढ़े आदमी का सलाह काम कर गया। Ivan and Gabriel were reconciled. Ivan और गैब्रियल आपस में मिल गए, उन दोनों में मेल मिलाप हो गया। They began to live together in peace once again. और एक बार पुनः वे दोनों एक साथ शांतिपूर्वक रहने लगे। They were very happy now. अब वे लोग बहुत खुश थे। और इस प्रकार से यह कहानी पूरा होता है। अब हम ऊपर से कुछ कठिन शब्दों को देख लेते हैं।
क्वेरलिंग माने झगड़ा, नेबरहुड मीन्स पड़ोसी। अफेक्ट मीन्स प्रभाव डालना, रिजॉल्व मीन्स सुलझाया जाता है। फाइनली माने अंततः। लेबोरियस मीन्स परिश्रमी, सिक मीन्स बीमार। कंफर्टेबल मीन्स आराम, सहज। इंक्वायर मीन्स जांच करना, पता करना। रिप्लाइड मीन्स जवाब दिया, र्यूडली मीन्स बेरुखी से। इंटरवेन मीन्स हस्तक्षेप करना, पेसिफाई मीन्स शांत करना। अपरूटेड मीन्स उखाड़ लिया, बियर्ड मीन्स दाढ़ी। फाइल्ड मीन्स दर्ज किया, केस मीन्स मुकदमा। हियरिंग मीन्स सुनवाई, प्रोलॉन्ग मीन्स लंबे समय। फाइनेंशियली मीन्स आर्थिक रूप से, पीस मीन्स शांति। फॉरगिव मीन्स माफ करना, फॉरगेट मीन्स भूल जाना, डिस्प्यूट्स मीन्स झगड़ा, विवाद। हैट्रेड मीन्स ईर्ष्या, घृणा, नफरत। ब्रीड्स मीन्स पालता है, एंगर मीन्स गुस्सा, पेशेंस मीन्स धैर्य, विजडम मीन्स बुद्धिमानी, डिस्ट्रक्शंस मीन्स विनाश, लीड्स मीन्स लाता है, रिकॉन्सिल मीन्स आपस में मेल मिलाप हो गया। और इस प्रकार से इसमें जो भी कठिन शब्दार्थ थे उसको मैंने बता दिया। अब हम लोग चलते हैं इसके प्रश्न उत्तर के ऊपर। लेट्स कंप्रहेंड, कंप्रीहेंड हम लोग समझे, थिंक एंड टेल सोचिए और कहिए। Answer the following questions orally, निम्नलिखित प्रश्नों का जवाब मौखिक रूप से दे। तो कोशिश करना है पहले अपने से देने का, फिर आपकी मदद के लिए यहाँ पर मैंने लिख दिया है। Who was IVAN, तो इसका जवाब है, प्रश्न है इवान कौन था, तो Ivan was a farmer, Ivan एक किसान था। वेयर did he live, वह कहाँ रहता था। He lived in a village in Russia, वह रूस में एक गांव में रहता था। Next, who was his neighbour, उसका पड़ोसी कौन था, तो Gabriel was his neighbour, Gabriel उसका पड़ोसी था। Who began to quarrel, झगड़ा करना किसने शुरू किया? तो Ivan, Gabriel and their wives began to quarrel. Ivan, Gabriel और उसकी पत्नियाँ झगड़ा करने लगी। Who encouraged them to reconcile? आपसी मेल मिलाप करने के लिए उन लोगों को किसने उत्साहित किया? Ivan's old father encouraged them to reconcile. तो इवान के बूढ़े पिता ने उन लोगों को आपसी मेल मिलाप करने के लिए उत्साहित किया, प्रोत्साहित किया। अगला क्वेश्चन है थिंक एंड राइट, सोचिए और लिखिए। तो पहले खुद से कोशिश करना है, फिर यहाँ से आप मदद ले लीजिए। Write E for true and F for false statement. जो सही कथन है उसके लिए ट्रू लिखना है और जो गलत कथन है उसके लिए फॉल्स लिखना है। Ivan was a rich farmer. Ivan एक अमीर किसान था, यह कथन सही है तो हमने ट्रू लिख दिया। The hen laid eggs in the street. मुर्गी ने गली में अंडा दिया था, नहीं, उसने गैब्रियल के घर पे अंडा दिया था, तो यह स्टेटमेंट हमारा फॉल्स हो गया। Gabriel uprooted Ivan's board beard. Gabriel ने इवान की दाढ़ी उखाड़ ली, तो यह ठीक उल्टा है, इवान ने गैब्रियल की दाढ़ी उठा उखाड़ी थी, तो यह स्टेटमेंट भी हमारा गलत हो गया। एंगर लीड्स टू डिस्ट्रक्शन. गुस्सा या क्रोध बर्बादी लाता है या विनाश को लाता है, तो यह कथन सही है, इसलिए गुस्सा पर नियंत्रण करना चाहिए। Ivan and Gabriel did not become reconciled. नहीं, अंत में दोनों जो है आपसी मेल मिलाप कर लेते हैं, तो यह कथन हमारा फॉल्स है। आगे चलते हैं। Fill in the blanks with words from the lesson. आप पाठ के शब्दों से खाली जगह को भरिए। Ivan and Gabriel were neighbours. Ivan और गैब्रियल पड़ोसी थे, तो यहाँ नेबर्स हमने भर दिया है। Ivan's father was old and sick. बीमार थे और बूढ़े थे। Ivan's hen flew over the fence. बाड़े को पार करके चला गया था उड़कर। अगला है D, Ivan's daughter in law went to inquire into the matter. Ivan की जो पतोही थी इस बात का पता लगाने के गई थी। नेक्स्ट है Ivan, Gabriel and their wives started quarrelling. खाली जगह में भरा जाएगा। इवान, गैब्रियल और उनकी पत्नियों ने झगड़ा करना शुरू कर दिया। At last Ivan and Gabriel became reconciled. और अंत में इवान, गैब्रियल आपस में मिल गए। अगला है Ivan was a rich farmer from Russia. नहीं, क्वेश्चन पहले समझते हैं। Arrange the following sentences in proper, proper order so that they make a complete story. नीचे कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, इसमें बी से लेकर ए से लेकर के जे तक सेंटेंस है, दस वाक्य हैं, कहानी से लिए गए हैं और लेकिन इनको हेर फेर करके रखा गया है, आगे वाला को पीछे, पीछे वाला को बीच में। तो हमने इसको देखा है और हमने इसको क्रम से सजा दिया है। आप लोग अपने से पहले पढ़िए, कोशिश करिए खुद से अरेंज करने का, और नहीं तो मैंने यहाँ पर अंक दे दिया है, इसको पहले लिखिएगा। जैसे ए नंबर है एक में, इसके बाद दो नंबर सेंटेंस वाला को आप लिखिएगा, गैब्रियल वाज his neighbour. इसके बाद तीसरा नंबर लिखिएगा, इसके बाद चौथा नंबर जो हमारा सेंटेंस होगा, यहाँ चौथा नंबर है। उसी प्रकार से इसको देख करके फिर पांचवा नंबर, छठा नंबर दे करके यह एक कंप्लीट सेंस वाला स्टोरी बन जाता है जो हम लोगों ने पढ़ा है। अब हम लोग चलते हैं, answer each of the following questions in not more than fifty words. निम्नलिखित प्रश्नों का जवाब पचास से ज़्यादा शब्दों में नहीं होना चाहिए, उससे कम जो भी हो, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस। तो पहले हम लोग प्रश्न समझते हैं, फिर इसका जवाब भी समझेंगे। जवाब हमने लिख के रखा है। चलिए, अ क्वेश्चन है, in anger you don't know what you are saying and doing. गुस्सा में आप नहीं जानते हैं कि आप क्या कह रहे हैं और क्या कर रहे हैं। Do you agree with the statement, क्या आप इस कथन से सहमत हैं? How does anger lead to destruction, कैसे गुस्सा जो है बर्बादी लाता है। दूसरा क्वेश्चन है, what type of man in your opinion was Ivan's father's father. Ivan के पिता आपके विचार से कैसे आदमी थे? What did he do to pacify Ivan and his neighbour, उन्होंने इवान और उसके पड़ोसी को शांत करने के लिए क्या किया? तीसरा है, if you were Ivan's neighbour what would you do to solve this, this question, this quarrel. यदि आप इवान के पड़ोसी होते तो आप इस झगड़ा का समाधान करने के लिए क्या करते हैं? तो इन प्रश्नों का थोड़ा सा लंबा जवाब है, तो आप इसको जवाब के रूप में इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो ये है बी पॉइंट टू पॉइंट फोर का जवाब, पहले प्रश्न का ए का जवाब है yes I am agree with the statement, मैं इस कथन से सहमत हूँ। In anger quarrelling persons damage physically, harsh harass mentally and file a case in the court. झगड़ा में गुस्सा में झगड़ा करने वाले लोग शारीरिक नुकसान पहुंचाते हैं, मानसिक रूप से हरास करते हैं और कोर्ट में केस भी करते हैं। इस प्रकार वे अपने आप को आर्थिक रूप से बर्बाद करते हैं। उसी प्रकार से दूसरे प्रश्न का जवाब है, Ivan's father was old but wise. Ivan के पिताजी बूढ़े थे लेकिन बुद्धिमान थे। He asked them to forgive each other and forget the old dispute. His advice work and they became reconciled. उन्होंने उन लोगों से एक दूसरे को माफ़ करने और पुराने झगड़ों को भूल जाने के लिए कहा। उनका सलाह काम कर गया और वे लोग आपस में मिल गए। उसी प्रकार से तीसरा प्रश्न का जवाब है, यदि मैं if I were Ivan's neighbour, यदि मैं इवान का पड़ोसी होता, I would suggest them not to file a case in the court, तो मैं उन्हें न्यायालय में या अदालत में केस करने के लिए नहीं सलाह देता। And try to sort out the old dispute by mutual understanding, और उस पुराने झगड़ा को आपसी समझदारी के साथ समाधान करने की कोशिश करता। इस प्रकार से इन प्रश्नों का जवाब हो गया। आप इन्हें कॉपी में लिख सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं अगला प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है वर्ड स्टडी, शब्द का अध्ययन। Correct the following misspelled words. निम्नलिखित जो गलत स्पेलिंग किए गए शब्द है, गलत स्पेलिंग वाले शब्द है, उसको सही करना है। तो पीस का spelling P E S C होता है, फॉरगेट का ये है। इस प्रश्न का जवाब पहले आप लोग खुद से किताब की मदद से करिए, यदि नहीं मिलता है तो फिर इसका मदद ले लीजिए, सबका दिया गया है। आगे चलते हैं। Match the words in column A with their meanings in column B. कहता है स्तंभ अ में दिए गए शब्दों के अर्थ का मिलान कॉलम बी में, स्तंभ बी में दिए गए शब्दों के साथ करिए। तो पहले हम लोग इसके शब्दार्थ को समझते हैं, फिर अर्थ मैच करने में सुविधा होगी। फार्मर माने होता है किसान, लेबोरियस मीन्स मेहनती परिश्रमी, र्यूडली मीन्स बेरुखी से, क्वेरल मीन्स झगड़ा, फॉरगिव मीन्स माफ़ करना। उसी प्रकार बी में देखते हैं, हार्ड वर्किंग मीन्स होता है कठिन परिश्रमी मेहनती, पिजेंट मीन्स किसान, डिस्प्यूट मीन्स झगड़ा विवाद, पार्डन मीन्स क्षमा करना, हरासली मीन्स रुखाई से बेरुखी से। तो हम लोग देखते हैं कि इसको हमको मिलाना हो तो बड़ी आसानी से मिलाने में कहीं कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। फार्मर मीन्स किसान, किसान हमारा मैच कर जाएगा पिजेंट के साथ।
लेबोरियस मीन्स परिश्रमी, तो ये हमारा मैच कर जाएगा हार्ड वर्किंग के साथ। र्यूडली माने रुखाई से, तो इसका हो जाएगा हरासली से। उसी प्रकार से क्वेरल है, तो क्वेरल मीन्स झगड़ा होता है, तो इसको हम मिला देंगे डिस्प्यूट से। और फॉरगिव मीन्स होता है माफ़ करना, तो पार्डन मीन्स मीन होता है माफ़ करना, तो ये हमारा इसमें मिल गया। और इस प्रकार से हमारा ये प्रश्न क्लियर हो जाता है। आगे चलते हैं। अब है अगला प्रश्न कहता है pick out sentences from the lesson in which the following words have been used. कहता है आप अपने पाठ से उस वाक्य को चुनिए, छांटिए जिसमें नीचे दिए गए शब्द इस्तेमाल किए गए हैं। Then use this words in your own sentences. इसके बाद इन शब्दों को अपने वाक्यों में प्रयोग करें। तो शब्द है never, comfortable, hatred, wisdom, advice. तो आप लोग पहले क्या करिए कि किताब में ये कहाँ पर दिया गया उस वाक्य को पहले उतारिए और फिर कोशिश करिए अपने से इन शब्दों का प्रयोग करते हुए वाक्य बनावे। तो आपकी सुविधा के लिए हमने इसका भी जवाब लिख लिया है, आप उसे नोट कर ले। तो वो जो शब्द सब दिए गए हैं उसमें पहला है नेवर। तो ये वाक्य का, ये पाठ का सेंटेंस है गैब्रियल वाज his neighbour. और आप लोग की सुविधा के लिए हमने अपने शब्दों में छोटा-छोटा वाक्य बना दिया है। तो नेवर से मिला हुआ एक सेंटेंस हो गया यू आर माई नेबर. उसी प्रकार कंफर्टेबल से बना हुआ किताब का ये वाक्य है। और ये अपने शब्द में she is happy with comfortable, she is happy and comfortable with her husband. उसी प्रकार से ये वाक्य हैट्रेड सबसे बना हुआ वाक्य का ये पुस्तक का ये वाक्य है। और ये खुद से hatred is a devil trait, नफरत एक आसुरी गुण है। विजडम ये किताब के वाक्य हैं। और patience and wisdom are virtues, धैर्य और बुद्धिमत्ता ये सद्गुण है। उसी प्रकार से एडवाइस पर आधारित ये किताब के वाक्य है। और your advice is acceptable to me, आपका सलाह मेरे लिए स्वीकार्य है, ये उसका जवाब हो गया। अब हम लोग चलते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। तो हम लोगों ने इन सारे प्रश्नों का जवाब देख लिया। अब हम लोग चलते हैं आगे ग्रामर की ओर।
क्लॉजेज, क्लॉज माने होता है वाक्य। Look at the following sentences, निम्नलिखित वाक्यों को देखिए। इसमें तीन सेंटेंस है, A B C. Ivan was a farmer who lived in a village in Russia. Ivan एक किसान था जो रूस में गांव में रहता था। दूसरा, he had three sons who were laborious. उसके पास तीन बेटे थे जो परिश्रमी थे। तीसरा सेंटेंस है, Gabriel went to court by bus but Ivan went there by train. Gabriel न्यायालय में बस से गए लेकिन इवान वहाँ ट्रेन से गए। यहाँ देखते हैं, all the three sentences given above have two separate sentence structures. ऊपर के सभी तीनों वाक्य जो दिया गया है उसमें अलग-अलग वाक्य की बनावट है। Sentence A consist of Ivan was farmer and who lived in a village in Russia. Sentence A में शामिल है इवान एक किसान था और जो रूस में एक गांव में रहते थे। ये दो वाक्य हैं। The second part is dependent on the first. दूसरा वाला वाक्य का जो हिस्सा है वह पहले वाले पर निर्भर है, आश्रित है। Similarly sentence B consist of he had three sons and who were laborious. उसी प्रकार से वाक्य बी में भी शामिल है, उसके पास तीन बेटे थे जो परिश्रमी थे। The second is again dependent on the first. उसी प्रकार से दूसरा भी अपने अर्थ की पूर्णता के लिए पहले पर आश्रित है। Sentence C also has two separate sentence structure. Sentence C में भी दो अलग-अलग प्रकार के वाक्य की बनावट है। Both these structures are independent. ये दोनों जो रचना है वह स्वतंत्र है। Sentences A and B therefore consist of a principal clause and a subordinate clause. इसलिए सेंटेंस ए और बी में एक प्रिंसिपल क्लॉज प्रधान वाक्य और दूसरा आश्रित वाक्य शामिल है। A principal clause is that which has in independent identity, whereas a subordinate clause depends on the principal clause. प्रधान वाक्य एक ऐसा वाक्य है जो स्वतंत्र होता है, जिसकी स्वतंत्र पहचान होती है, जबकि आश्रित वाक्य एक ऐसा वाक्य होता है जो अपने अर्थ की पूर्णता के लिए प्रिंसिपल क्लॉज पर निर्भर होता है। Sentence C consist of two independent clauses which are called so which are called coordinate clauses. Sentence C में दो स्वतंत्र वाक्य शामिल है जिन्हें कोऑर्डिनेट क्लॉज कहा जाता है। आगे देखते हैं। Now read the sentences given below and identify the principal clause, the subordinate subordinate clause and the coordinate clause. अब कहता है अब नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़िए और पहचानिए कि कौन प्रिंसिपल क्लॉज है, कौन सबऑर्डिनेट क्लॉज है और कौन कोऑर्डिनेट क्लॉज है। तो पहला सेंटेंस है I don't know where she lives. तो मैं नहीं जानता हूँ कि वह कहाँ रहती है। तो I don't know, मैं नहीं जानता हूँ, यह प्रिंसिपल क्लॉज है। वेयर she lives, कि वह कहाँ रहती है, यह सबऑर्डिनेट क्लॉज है। उसी प्रकार से ये an old man had four sons, एक बूढ़े आदमी के पास चार पुत्र था, यह है प्रिंसिपल क्लॉज। और who were lazy, ये है सबऑर्डिनेट क्लॉज। ऐसे ही Ram was poor but his sister was honest, Ram गरीब था और उसकी बहन, बट लेकिन उसकी बहन ईमानदार थी, यह दोनों कोऑर्डिनेट क्लॉज है। I can't forget you as long as I live, मैं जब तक जिंदा हूँ या रहूँगा मैं आपको भूल नहीं सकता। तो I can't forget you यह है सब प्रिंसिपल क्लॉज, और as long as I live यह है सबऑर्डिनेट क्लॉज। उसी प्रकार से he is ugly but his wife is beautiful, वह बदसूरत है लेकिन उसकी पत्नी खूबसूरत है। तो यह है कोऑर्डिनेट क्लॉज, क्योंकि यह दोनों अपने आप में स्वतंत्र है, कोई किसी पर आश्रित नहीं है। तो ये हो गया कोऑर्डिनेट क्लॉज। अब हम लोग आगे देखते हैं। Abhishek was fond of rasgulla but he did not like jalebis. तो यहाँ पर दोनों जो है कोऑर्डिनेट क्लॉज है और इस प्रकार से हमारा ये प्रश्न भी क्लियर होता है। Let us talk, अब हम लोग बात करें। Discuss the following statement first in small groups and then with the whole class. सबसे पहले हम लोग छोटे-छोटे समूह में बात करें, इसके बाद पूरे वर्ग में बात करें। हैट्रेड ब्रीड्स हैट्रेड, नफरत नफरत को बढ़ाता है। एंगर लीड्स टू डिस्ट्रक्शन, गुस्सा बर्बादी को लाता है। इन दो टॉपिक पर हम लोग को अपने वर्ग कक्ष में दोस्तों के बीच चर्चा करनी है। कंपोजिशन, रचना। Write a paragraph in about sixty to eighty words on any one of the topic listed in E point one for discussion. तो ऊपर जो डिस्कशन के लिए दो टॉपिक दिए गए हैं उस पर जो चर्चा होता है उसी चर्चा के आधार पर साठ से अस्सी शब्दों में हमको लिखना है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है जी, ये अनुवाद है। Translate the following paragraph into Hindi और योर मदर टंग। आप निम्नलिखित अनुच्छेद को हिंदी में या फिर अपनी मातृभाषा में अनुवाद करें। तो पढ़ा हुआ है हम लोगों का, एक बार फिर से मैं अर्थ बता देता हूँ। Ivan had some hens, Ivan के पास कुछ मुर्गियाँ थी। One day a hen flew across the fence, एक दिन एक मुर्गी उड़ कर बाड़े से पार चली गई। She laid an egg in Gabriel's house, उसने गैब्रियल के घर में अंडा दे दी। Ivan's daughter in law went to his house to inquire into the matter. Ivan की पतोहू इस बात का पता लगाने के लिए उसके घर गई। Gabriel's mother replied rudely, Gabriel की माँ बेरुखी से जवाब दी। It led to a quarrel, इससे एक झगड़ा हो गया। Soon Ivan, Gabriel and their wives started quarrelling. शीघ्र ही इवान, गैब्रियल और उसकी पत्नियां झगड़ा करने लगी। Their neighbours had to intervene to pacify them. उनके पड़ोसियों को उन्हें शांत करने के लिए हस्तक्षेप करना पड़ा। और इस अनुवाद को आप लिख ले कॉपी में। अब है एक्टिविटी, गतिविधि करना है सामूहिक रूप से। लैंग्वेज गेम, भाषा का खेल खेलना है। कहता है the first students writes a word on the black board. पहला विद्यार्थी बोर्ड पर एक शब्द लिखता है। The next student writes a word beginning with the last letter of the previous word. अगला जो विद्यार्थी होगा पहले वाले शब्द के जो अंतिम अक्षर होंगे उस अंतिम अक्षर से शुरू करके एक शब्द लिखेगा। The next student writes the word beginning with the last letter of the word written by the second student. अगला जो विद्यार्थी होगा दूसरे विद्यार्थी के द्वारा लिखे गए शब्द के अंतिम अक्षर से नए शब्द की शुरुआत करेगा। हेयर इज एन एग्जाम्पल, उसका एक उदाहरण यहाँ दिया गया है। जैसे वर्क, पहले विद्यार्थी ने बोर्ड पर लिख दिया वर्क, तो उसका अंतिम अक्षर है के। दूसरा जो विद्यार्थी आएगा आप के से एक शब्द लिखेगा, तो उसने लिख दिया सपोज करिए काइट, तो इसका अंतिम अक्षर है ई। तीसरा आएगा वह लिखेगा ईट, इसका अंतिम अक्षर टी है। अगला आएगा टी से एक शब्द लिखेगा। और इस प्रकार से कहता है complete this activity by writing at least twenty words. बीस शब्दों तक इस गतिविधि को आपको करना है। तो बहुत ही मज़ेदार खेल है। और इस प्रकार से इस चैप्टर का भाव प्रश्न उत्तर के साथ यहीं पूरा होता है। आशा करता हूँ यह वीडियो आपको बहुत अच्छा लगेगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दें। आपने इस वीडियो को देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपके साथ नए चैप्टर में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, ओम शांति।